हेलो एवरीवन, क्या आप जानते हैं कि BS6 गाड़ियों में आपको चोक लीवर देखने के लिए नहीं मिलता है, लेकिन आप अगर BS4 गाड़ियों को देखेंगे वहाँ पे आपको चोक लीवर देखने के लिए मिलता था। मैं बेसिकली बात कर लेता हूँ स्कूटी की। आपको यहाँ पे एक चोक लीवर देखने के लिए मिलता था, जो जिस लीवर को आप पुल करते थे और आपकी गाड़ी प्रॉपरली स्टार्ट हो जाया करती थी। आज हम जानेंगे basically difference between BS4 गाड़ियों में और BS6 गाड़ियों में कि आपको BS6 गाड़ियों में चोक लीवर क्यों नहीं मिलता है और BS4 गाड़ियों में आपको चोक लीवर क्यों मिलता है। दरअसल डिफरेंस ये है कि आप ये जानते हैं कि कोई भी गाड़ी को स्टार्ट करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी चीज़ होती है फ्यूल और ऑक्सीजन का मिक्सचर। अगर वो मिक्सचर प्रॉपरली होगा तो आपकी गाड़ी प्रॉपर कंबशन कर पाएगी, कंबशन करेगी आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, स्टार्ट करने के बाद आपकी गाड़ी गुड टू गो है। लेकिन कभी-कभी क्या होता था, BS4 गाड़ियाँ अगर ठंडी के सीज़न में आप स्टार्ट करें तो गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुआ करती थी, मतलब आप जितनी कोशिश कर ले गाड़ी स्टार्ट ही नहीं होना है गाड़ी को। तो उसमें क्या हुआ करता था, आपको चोक लीवर प्रोवाइड किया जाता था। अच्छा, चोक लीवर का, चोक लीवर का काम ये है, चोक का काम बेसिकली ये होता है कि जो गाड़ियों में ऑक्सीजन का इंटेक होता है, जब हम गाड़ी को स्टार्ट करें, जो गाड़ी जो है ऑक्सीजन का इंटेक करती थी वो ऑक्सीजन के इंटेक को कम करके और फ्यूल के मिक्सचर को बढ़ा दिया करता था चोक। जब बढ़ाने के बाद ये करता है तो मतलब जैसे ही आप ज़्यादा फ्यूल डालेंगे तो क्या होगा, और ज़्यादा मतलब आपकी जलने की जो प्रक्रिया है वो और ज़्यादा बढ़ेगी। इस प्रकार ऐसा करने से आपकी गाड़ी जो है स्टार्ट हो जाया करती थी। लेकिन BS6 गाड़ी में आपको चोक देखने के लिए मिलता ही नहीं है। तब क्या होता है, यहाँ पे इस्तेमाल में लिया जाता है ECU, यानी कि engine control unit. Engine control unit automatically ये सेंस करता है कि आपकी गाड़ी का जो इंजन है कितना ठंडा है और आपकी गाड़ी के इंजन को कितना फ्यूल रिक्वायर्ड है कि आपकी गाड़ी प्रॉपरली स्टार्ट हो जाए। तो उतना ही फ्यूल वो है आपकी इंजन में स्प्रे करता है, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाती है। हमें इसमें चोक का कोई फंक्शन देखने के लिए मिलता है। ECU एक प्रकार का सेंसर है जो ऑटोमेटिकली सेंस करता है कि आपकी गाड़ी में कितना फ्यूल का नीड है और कितने ऑक्सीजन की नीड है, जिससे आपकी गाड़ी प्रॉपरली स्टार्ट हो जाए। आपने नोटिस किया होगा कि BS6 गाड़ी को जब हम स्टार्ट करते हो एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग साउंड हमें देखने के लिए मिलती है, जो कि साउंड ऑटोमेटिकली अगर आप 10 सेकंड 15 सेकंड तक अपनी गाड़ी को स्टार्ट करके रखें तो ऑटोमेटिकली वो साउंड डिक्रीज हो जाती है। लेकिन BS4 गाड़ियों में ऐसा नहीं होता है। BS4 गाड़ियों में जैसे ही आप स्टार्ट करते हो वो साउंड पहले जैसे रहती थी एंड तक भी वैसे ही बनी रहती है। तो दरअसल ये होता है कि हमें BS6 गाड़ियों में चोक लीवर देखने के लिए क्यों नहीं मिलता है और जबकि BS4 गाड़ियों में हमें चोक लीवर देखने के लिए मिलता है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching. Love you all guys.